नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, आज हम बनाएँगे सिर्फ एक गिलास दूध से एक किलो barfi, वो भी बिना चीनी, बिना मावा और बिना चाशनी के। तो चलिए बना लेते हैं आज की barfi. दोस्तों, इस barfi को आप किसी भी त्योहार के लिए बना सकते हैं या वैसे ही घर में बनाकर रख सकते हैं। बड़ी ही टेस्टी लगेगी और कम खर्चे की आपकी barfi बन जाएगी घर में इजीली। तो चलिए बना लेते हैं एक गिलास दूध से barfi. तो इसके लिए मुझे चाहिए, इस तरीके से मैंने कढ़ाई रख दी है गैस पर। इसमें मैं ले रही हूँ एक गिलास दूध। आप अपने घर में गिलास सेट कर सकते हैं, वो एक गिलास ले लीजिए दूध का, या फिर अपने अकॉर्डिंग भी ले सकते हैं। मैंने यहाँ पर लिया है एक गिलास। अब इसमें डालेंगे दोस्तों गुड़। यहाँ पर मैं कोई चीनी का यूज़ नहीं कर रही हूँ, बस इसे हमने हेल्दी बनाना है, इसलिए मैं इस barfi में गुड़ का यूज़ करूँगी। गुड़ दोस्तों मैंने ये इसके पीसेस इस तरह से काट लिए थे चाकू से, ताकि ये जल्दी से दूध में मेल्ट हो जाए। तो इस तरीके से काट कर आपने गुड़ लेना है। ये मैंने एक कप से कम ही गुड़ लिया है। दोस्तों आप चाहे तो इसमें शक्कर का यूज भी कर सकते हैं। ये गुड़ दोस्तों मैंने एक कप से भी कम लिया है। अब आप कहेंगे जब हम गुड़ इसमें डालेंगे दूध में तो दूध फट जाएगा, तो नहीं दोस्तों, ये दूध नहीं फटेगा। बस हमने ये जो गुड़ है इसको मेल्ट करना है दूध में। थोड़ा सा आप गर्म करें दूध को, यानी सिम गैस पर आप गर्म होने के लिए रख दे दूध को और इस तरीके से गुड़ को मेल्ट कर लें। दूध हमारा तभी फटता है जब दूध को हम उबाल देते हैं गुड़ के साथ, या फिर कई बार जो गुड़ होता है वो दूध को नहीं फाड़ता। तो अगर आपका जो गुड़ है ऐसा है कि दूध फट जाएगा तो आपने सिर्फ इसमें गुड़ को मेल्ट कर लेना है दूध में। तो ये लीजिए दोस्तों, मेल्ट हो चुका है। तभी मैंने छोटे-छोटे पीस कर लिए थे कि जल्दी से गुड़ मेल्ट हो जाए। तो ये गुड़ तो मेल्ट हो गया है दूध में, आप देख रहे हैं। अगर थोड़ा बहुत रहता है मेल्ट होना तो वो हो जाएगा। बस गैस को आपने बंद करके रख देना है साइड में इस दूध को। तो अब लेना है दोस्तों आपने मिक्सी जार। मिक्सी जार में दोस्तों मैं टू थर्ड कप बादाम ले रही हूँ। बादाम आप अपने हिसाब से भी ले सकते हैं, कम ज़्यादा क्वांटिटी कर सकते हैं। यदि आपने barfi थोड़ी ज़्यादा क्वांटिटी में बनानी है तो जो भी मैं मटेरियल ले रही हूँ तो आप थोड़े-थोड़े ज़्यादा ले सकते हैं। तो मैंने लिया है यहाँ पर दोस्तों टू थर्ड कप बादाम। अब इसमें लिया है मैंने एक cup milk powder. Milk powder से जो आपकी barfi बनेगी ना, बहुत ही टेस्टी बनेगी। एक बार इस barfi को बनाकर जरूर देखना। अब हम लेंगे दोस्तों इसमें, ये मैंने लिया है कोकोनट बुरादा, डेसिकेटेड कोकोनट पाउडर। तो इस तरीके से आपने डाल लेना है ये भी। इसकी भी क्वांटिटी आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों मैं ले रही हूँ खरबूजे के बीज। आप चाहे तो तरबूज के बीज भी ले सकते हैं। इसको हेल्दी बनाना है हमने barfi को, इसलिए मैं ये बीज भी ले रही हूँ। अब इसमें डालेंगे दोस्तों इलायची पाउडर, तकरीबन आधा छोटा चम्मच। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप डालना चाहते हैं तो डाल लीजिए, नहीं तो आप स्किप भी कर सकते हैं। अब आपने इन सारी चीज़ों का फाइन सा पाउडर बनाना है। तो चलिए बना लेते हैं पाउडर। ये देखिए दोस्तों, मेरा पाउडर बन चुका है। ये आपने पल्स मोड पर पीसना है, यानी पल्स मोड पर इसका पाउडर बना लेना है। दोस्तों, जब आप इसका पाउडर बनाएँगे ना तो एक बार में तो आपका ये नहीं बनेगा। दो तीन बार में जैसे आपने बना लिया पहले पाउडर, इसको छान लें, बाकी जो दरदरा बचेगा उसे दोबारा आप पीस लें। दूसरी बार में भी अगर थोड़ा बहुत बचता है तो तीसरी बार में वो अच्छे से पीस जाएगा। और जो लास्ट में थोड़ा बहुत अगर बच जाए इस तरीके से, जैसे कि मेरा ये थोड़ा सा बच चुका है, दो बार मैंने ये पीस लिया है, दूसरी बार में दोस्तों मेरा ये इतना सा बच गया है। आप चाहे तो दोबारा पीस ले इसको, या फिर अगर दोबारा नहीं पीसना चाहते तो आपने इसको किसी डिब्बे में बंद करके रख देना है। आप सब्जी की ग्रेवी में से डाल सकते हैं। आप बिल्कुल भी वेस्ट ना करें किसी भी चीज़ को। तो इस तरीके से दोस्तों मेरा ये सारा छन चुका है। ये देखिए दोस्तों, फाइन सा पाउडर मिल गया है। इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। वैसे भी ये पाउडर मिक्स तो हो ही गया है। अब चलते हैं अपने दूध के पास। दोस्तों, यदि आपका जो गुड़ है उसमें थोड़ा बहुत डस्ट था या थोड़े बहुत वैसे पीसेस थे तो इसे छान लें। ये मैं इसको छान कर ले रही हूँ, उसी छलनी से आप छान सकते हैं ताकि जो भी इसमें थोड़ी बहुत डस्ट वगैरह है वो बाहर निकल जाए। कंकर वगैरह है, हो जाते हैं कभी-कभी गुड़ में, तो वो बाहर निकल जाएंगे। तो मैंने ये छान लिया है। दोबारा से लेते हैं वही कढ़ाई, उसी में डाल लेते हैं ये दूध गुड़ वाला। अब इसमें दोस्तों जो हमने पाउडर बनाया है वो थोड़ा-थोड़ा करके डाल लें और इसको मिक्स कर लें। ये हमने गैस के बिना ही किया है मिक्स इसको। यदि हम इसको गैस पर रख देते तो इसमें डलियाँ वगैरह पड़ने का डर था, तो इसलिए मैंने इसको नीचे ही मिला दिया है अच्छे से। अब चलते हैं गैस पर। गैस पर आपने लो टू मीडियम फ्लेम पर इसको पकाना है। बस आपने इसका डोसा तैयार करना है, इतनी देर आपने इसको पकाते रहना है। बीच में चाहे तो आप दोस्तों इसमें एक या दो चम्मच देसी घी भी डाल सकते हैं। वैसे देसी घी डालने की ज़रूरत नहीं है आपको, क्योंकि जो बादाम है और कोकोनट पाउडर है उसमें ऑलरेडी ऑयल होता है, तो आपको घी वगैरह डालने की ज़रूरत नहीं है। डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं, बिल्कुल ऑप्शनल है। बस आपने दोस्तों इसको हिलाते रहना है, तो इसको पकाते रहना है दोस्तों। इसको और अच्छा कलर देने के लिए आप कलर यूज़ कर सकते हैं, ब्राउन कलर यूज़ कर सकते हैं, या फिर मैंने यहाँ पर लिया है चॉकलेट कलर। इस तरीके से दो चुटकी मैंने चॉकलेट कलर लिया है ताकि ये बहुत ही सुंदर सी barfi बन जाए। इससे कोई आपके टेस्ट में फ़र्क नहीं पड़ेगा, बस सिर्फ कलर में चेंज हो जाएगा। तो इस तरीके से बढ़िया सा कलर आ जाएगा। ये मैं अच्छे से मिला लेती हूँ। ये मिल गया है दोस्तों, अच्छे से मिक्स हो गया है कलर। अब दोस्तों आपने इसको तब तक पकाना है जब तक कि अच्छा सा डो तैयार ना हो जाए barfi जमाने के लिए। तो इस तरीके से आपने पकाते रहना है। इसका सारा जो मॉइस्चर है वो सारा आपने सुखाना है। तो इसको थोड़ा सा निकाल लेते हैं एक प्लेट में। अभी दोस्तों ये चिपक रहा है, ये देखिए दोस्तों मैं दिखा रही हूँ आपको। अभी हमने थोड़ा सा इसको और पकाना है जब तक कि ये दोस्तों अच्छा सा डो तैयार ना हो जाए। हम इसकी गोली बनाकर देखेंगे, जब ये चिपकना बंद हो जाएगा हाथ पर, तब समझना कि हमारी barfi रेडी है जमने के लिए। तो इस तरीके से मैं दोस्तों दोबारा से देख रही हूँ इसको करके गोली बनाकर, ये अब नहीं चिपक रही हाथ पे, तो इसका मतलब है ये जमने के लिए परफेक्ट बन गई है। अब दोस्तों लेते हैं एक डिब्बा या प्लेट ले सकते हैं जिसमें भी आप barfi जमाना चाहते हैं वो ले लीजिए और इसमें लगा लेते हैं एक या तो बटर पेपर लगा लें या फिर इस तरीके से जो रैपिंग पेपर होता है वो लगा लें और इसको घी से ग्रीस कर लें। ग्रीस करने के बाद जो हमने मटेरियल बनाया है, अभी डो तैयार किया है, वो इस पर फैला लें अच्छे से। दोस्तों आप जितनी थिकनेस barfi की रखना चाहते हैं उस हिसाब से आप इसको सेट कर लीजिए। तो दोस्तों आप इसको जितना मोटा पतला बनाना चाहते हैं, जितनी इसकी थिकनेस रखना चाहते हैं उस हिसाब से इसको फैला लीजिए। तो ये लीजिए दोस्तों, ये फैल गई अच्छे से, मेरी सेट हो चुकी है। अब क्या करना है आपने, या तो इस पर सिल्वर वर्क लगा लें इसको और ज़्यादा ब्यूटीफुल बनाने के लिए, या फिर आप बादाम और पिस्ता की कतरन से भी इसे सजा सकते हैं। मैं यहाँ ले रही हूँ थोड़े से बादाम और पिस्ता। इस तरीके से कटे हुए बादाम और पिस्ता मैं डाल रही हूँ उस पर, और ऊपर से थोड़ा सा आप स्पैचुला से इस तरह से दबा दें ताकि अच्छे से ये सेट हो जाए। तो ये लीजिए दोस्तों, ये तो मैंने कर दिया है काम। अब इसको रख देते हैं साइड में जमने के लिए। इसको दोस्तों आपने पाँच से छः घंटे रखना है। फ्रिज में रख सकते हैं या फिर बाहर ही सेट होने के लिए रख सकते हैं। वैसे तो ये दो घंटे में भी सेट हो जाएगी। तो ये लीजिए दोस्तों, तकरीबन पाँच घंटे के बाद मैं आपको ये दिखा रही हूँ barfi. तो इस तरीके से मेरी दिखाई दे रही है, बहुत ही अच्छे से सेट हो चुकी है। तो इस तरीके से दोस्तों मेरी barfi सेट हो चुकी है। इसके पीसीज कर लेते हैं, मन चाहे आकार में आप इसके पीसीज कर लें। तो ये लीजिए दोस्तों, मैं पीसीज कर रही हूँ। ये देखिए दोस्तों कितने अच्छे से सेट हो चुकी है। देखिए मैं दिखा रही हूँ आपको उठाकर और मैं आपको तोड़ के भी दिखा रही हूँ। देखिए कितने अच्छे से सेट हो चुकी है हमारी barfi. तो इस दिवाली दोस्तों आप ये barfi ज़रूर बनाएं। दिवाली हो या होली हो या कोई और त्यौहार हो, आप इजीली इस मिठाई को बना सकते हैं और हेल्दी भी बनेगी और जल्दी भी बनेगी और बिना मावा के बन जाएगी आपकी barfi. दोस्तों आपको हमारी वीडियो कैसी लगी, कैसी हमारी barfi लगी और आप कब इसे बना रहे हैं, ये सब हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताना। तो मिलते हैं दोस्तों ऐसी ऐसी रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। तो थैंक यू दोस्तों।